दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2024 के बिहार की अगर बात करें तो बिहार के चालीसों लोकसभा में Purnia Loksabha जो है सबसे हॉट सीट बना हुआ था। देखिए, आज पूर्णिया में चुनाव संपन्न हो गया है, वोटिंग हो गई है। तीन प्रत्याशी यानी कि त्रिकोणीय मुकाबला था। एक तरफ संतोष कुशवाहा थे एनडीए के प्रत्याशी, तो वहीं पर दूसरी तरफ जो है राजद से बीमा भारती थी और तीसरी तरफ निर्दलीय में pappu yadav जो हैं वह चुनावी मैदान में थे। हम लोग पूर्णिया भी गए हुए थे। पूर्णिया में हम लोगों ने जनता की राय भी जानी, तमाम तरह की बातें हुई। पप्पू मय पूर्णिया लग रहा था और ऐसा वोट से भी प्रतीत हो रहा है कि pappu yadav जो हैं इस कहीं ना कहीं इस चुनाव में आगे दिख रहे हैं और वोट प्रतिशत में भी आगे दिख रहे हैं। देखिए, मेरे साथ Purnia Loksabha पर बात करने के लिए मेरे सहयोगी उदित तारेन मौजूद हैं। आज चुनाव संपन्न हो गया पूर्णिया में, हम लोग पूर्णिया में भी थे। पप्पू मैं दिख रहा था पूर्णिया, क्या लग रहा है आज के मतदान के बाद क्या pappu yadav जो है बढ़त बनाएंगे, क्या pappu yadav जीत रहे हैं पूर्णिया?
देखिए, लगातार पूर्णिया के रिपोर्टर से, पूर्णिया के लोगों से ही हमारी बात चल रही है। जो वहाँ पर बूथ पर जो पत्रकार मौजूद थे, जैसे हमारे सहयोगी हैं इंडिया टॉप के शशांक हैं, बिरजू हैं और भी कई पत्रकार हैं, सिमाब हैं हेडलाइंस के, सभी लोगों से हमारी बात चली और खासकर जो लोग पूर्णिया में हैं। देखिए, पूर्णिया में अब कहना यह अतिशयोक्ति नहीं होगा शुभम कि पूर्णिया में देखिए हार जीत का मसला नहीं है कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, इसका तो फैसला लगभग जनता ने दो तीन दिन पहले ही कर दिया था। जिस तरीके का माहौल था, आप तो लगातार वहां पर पाँच दिन रहे, पाँच दिन में आप छः के छः विधानसभा घूमे, आप बनमक्खी भी गए, धमदाहा भी गए, कस्बा भी गए, रुपौली भी गए, आप पूर्णिया में भी गए, पूर्णिया का जो सदर विधानसभा है। माहौल वहां पर एक तरफा होते जा रहा था और धीरे धीरे देखिए इकतालीस प्रतिशत वोटर अकेले पूर्णिया में मुस्लिम मतदाता है, इकतालीस परसेंट। और लगातार आप, आप एक बात और गौर कीजिए कि बीते पांच दिनों से तेजस्वी वहां क्यों कैंप किए हुए थे, क्यों कल मोहम्मद शहाबुद्दीन के खिलाफ जो pappu yadav ने कभी कुछ बयान दिया था उसको क्यों वायरल किया जा रहा था पूर्णिया में? वो इसीलिए किया जा रहा था क्योंकि तेजस्वी को भी पता है, आरजेडी को भी पता है, जदयू को भी पता है, बिहार के सभी वैसे नेताओं को पता है कि अगर पूर्णिया में मुसलमान वोट कर देगा pappu yadav को तो फिर pappu yadav को जीतने से कोई नहीं रोक सकता है। देखिए, शाम के पांच बजे तक की जो रिपोर्ट आई, अट्ठावन परसेंट वोटिंग, अंठावन प्रतिशत वोट तो शाम के पांच बजे तक पड़ गए हैं। मतलब पूर्णिया में अभी तक तो हालांकि निर्वाचन आयोग कोई क्लियर डेटा दिया, दिया नहीं है जब वीडियो हम शूट कर रहे हैं, लेकिन करीब करीब पैंसठ प्रतिशत मतदान हुआ है पूर्णिया में। ये संकेत कर रहा है, pappu yadav जब गए थे वहां पर वोट देने तो उन्होंने बताया भी इस बात को कि नीदरलैंड से, पोलैंड से, कहां कहां से, चूंकि पूर्णिया के लोग कई जगह विदेश में हैं, वे लोग आए हैं पूर्णिया इस बार वोट देने के लिए।
और ऐसा तभी होता है जब उस लोकसभा क्षेत्र में कोई बदलाव जनता करने जा रही है, इसका साफ इंडिकेशन है, और वो बदलाव इस बार कर रही है। संतोष कुशवाहा के खिलाफ भारी एंटी इनकम्बेंसी रहा, दस साल से वहां के सिटिंग एमपी हैं। दूसरा जो फैक्टर काम किया पूर्णिया में कि बीजेपी का जो कोर वोटर है वो इस बार नीतीश कुमार के साथ नहीं जा रहा है। बांका में भी हमने वो ट्रेंड देखा है, बांका में भी गांव दुरुज के लोग यही कह रहे हैं कि बीजेपी का जो कोर वोटर है वो नहीं जा रहा है नीतीश के साथ, उनके प्रत्याशी के साथ। और संयोगवश इस बार जो पांच लोकसभा सीट पर वोटिंग हुआ सेकंड फेज में, पांचों पे जदयू लड़ रही है। भागलपुर में भी अजय मंडल के साथ बीजेपी के वोटर्स नहीं गए हैं, बांका में गिरधारी यादव के साथ नहीं गए हैं।
बिल्कुल।
इसी तरह का गुणागणित कटिहार में देखने को मिला, जहां पे दुलालचंद्र गोस्वामी के साथ बीजेपी के कैडर वोटर नहीं गए हैं। तो संतोष कुशवाहा तो वैसे ही कमजोर थे वहां पर, चूंकि नीतीश के खिलाफ जो एक एंटी इनकम्बेंसी है, सांसदों से अधिक नीतीश के कुमार के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है। वोटर्स में डर है कि हम वोट करेंगे संतोष कुशवाहा को, अब पता लगा कि नीतीश कुमार दो महीना बाद चले गए आरजेडी के साथ, हमारा वोट बर्बाद हो जाएगा, तो इससे अच्छा वोट ही मत दो। ये साइकोलॉजी भी हमने रीड किया है पूर्णिया में, कस्बा में, धमदाहा में, अभी लगातार इस पर चर्चा हो रही है। दूसरा कारण और सबसे ताजुब वाली बात जो हमको दोपहर में दो बजे एक काफी सीनियर पत्रकार से हमारी बात हो रही थी, वो रुपौली में थे उस वक्त, रुपौली में बीमा भारती पछड़ गई हैं, जहां से वो विधायक हैं।
रुपौली में विधायक।
उनकी जाति धानुक जाति का वहां पर माना जाता है कि सत्तर से पचहत्तर हजार वोट है, वहां पर दूसरे नंबर पर बीमा भारती हैं, पहले नंबर पे pappu yadav है रुपौली में। तो आप इसी से अंदाजा लगा लीजिए कि चुनाव का रुख क्या होगा। देखिए पूर्णिया में हार जीत मायने नहीं रख रहा है, पूर्णिया में मैटर ये कर रहा है कि कितने मार्जिन से pappu yadav जीतेंगे। वो मार्जिन डेढ़ लाख होगा, दो लाख होगा, ढाई लाख होगा या चार लाख का भी मार्जिन हो सकता है, क्योंकि वोटर्स का जो उत्साह है ना, वो सीमांचल का रुख तय कर दिया। और इकतालीस प्रतिशत जो वहाँ के मुस्लिम मतदाता हैं, जो टोटल मुस्लिम मेजोरिटी है वहाँ का, उसका अगर साठ प्रतिशत भी टूट कर पप्पू के साथ चला गया और डेढ़ लाख जो एक मुश्त यादव वोटर है वो तो गया ही है pappu yadav के साथ, तो आप मानकर चलिए कि बीमा भारती तीसरे नंबर पे आएंगी इस बार।
अच्छा, दो विधानसभा की चर्चा हो रही थी, रुपौली और धमदाहा। रुपौली की आप बात आपने की कि बीमा भारती पिछड़ती हुई नजर आ रही है। धमदाहा में कहीं ना कहीं लेसी सिंह का काफ़ी पकड़ देखा जा रहा था, हम लोगों ने पब्लिक ओपिनियन किया था, लोग ये कह रहे थे कि अगर लेसी सिंह को टिकट मिलता तो हम लेसी सिंह की तरफ जाते, लेकिन संतोष कुशवाहा को फिर से टिकट मिल गया। तो क्या लग रहा है लेसी सिंह के कारण कुछ वोट pappu yadav की इधर से दूर हो सकता हुआ हो?
देखिए, बहुत रेलेवेंट अच्छा सवाल है आपका। लेसी सिंह फैक्टर बनती, लेकिन मैंने कहा ना कि जनता जब मूड बना लेती है, शुभम एक बात याद रखिए, चुनाव, कोई भी चुनाव जो है ना वो परसेप्शन पर लड़ा जाता है, हैवॉक क्रिएट होता है। नरेंद्र मोदी का दो हज़ार चौदह में क्या हुआ था आप याद कीजिए ना, हम तो होश में याद है, हमने हालांकि उस समय पत्रकारिता में हम नहीं थे, Student थे, लेकिन हमको याद है वो दौर जब इतना बड़ा हैवॉक क्रिएट किया गया नरेंद्र मोदी के पक्ष में कि वो बीजेपी जो दो सौ, एक सौ नौ सीट लाई थी दो हज़ार नौ में, वो अचानक से दो सौ बिरासी सीट ले आ देती है। वो हाइप क्रिएट किया गया, वो परसेप्शन बनाया गया कि नरेंद्र मोदी ही इस देश में बदलाव ला सकता है।
वही माहौल इस बार पूर्णिया में हमको देखने को। देखिए दो बार मेरा पूर्णिया जाना हुआ और अभी आप आप जाकर पाँच दिन रह के आए। पूर्णिया में जैसे होता है ना प्रायोजित पब्लिक ओपिनियन होता है कि हमको जनता खोजना है जहाँ जो बोले pappu yadav के पक्ष में, हमको पब्लिक खोजना है जो बोले संतोष कुशवाहा के पक्ष में। आप Purnia Loksabha के किसी चौक चौराहा पर चले जाइए, दस आदमी को पकड़ लीजिए, उसमें छह व्यक्ति पप्पू के बारे में बोल रहा है, दो ही में ये बीमा भारती और वो संतोष कुशवाहा पे तय हो रहा है। मतलब पूर्णिया में दस में छह लोग जो हैं वो पप्पू के पक्ष में चले गए और दो लोग बीमा भारती और दो लोग संतोष कुशवाहा, मतलब चार में ये दोनों खेल रहे हैं और सिक्सटी परसेंट अकेले pappu yadav लेकर निकल गया।
अच्छा,
लेसी सिंह पर अब थोड़ा सा बता दे रहे हैं, लेसी सिंह फैक्टर बनती, लेकिन मैंने बताया ना कि एक हाइप ऐसा क्रिएट हुआ कि लेसी सिंह या वहां जब नीतीश कुमार काम नहीं कर पाए, नीतीश कुमार का रोड शो जब फेल हो गया, जब tejashwi yadav को कैंप करना पड़ा, बयालीस बयालीस विधायकों का डोर टू डोर कैंपेनिंग कराना पड़ा, बावजूद इसके जब वो फैक्टर नहीं बन पा रहे हैं जो रिपोर्ट आ रहा है, तो लेसी सिंह फिर कहां से फैक्टर बनेंगे?
एमवाई की पार्टी राजद को कहा जाता था। पूर्णिया में हम लोग पब्लिक ओपिनियन कर रहे थे तो मुसलमान यादव साथ में थे, खड़े थे और दोनों कह रहे थे कि पूर्णिया जो है एक अलग मैसेज देगा, जात पात से ऊपर उठकर जो है पूर्णिया इस बार वोट कर रहा है। तो क्या लग रहा है कि पूर्णिया इस बार बिहार को ऐसा सीट बनेगा जो कहीं ना कहीं बिहार के विचारधारा को बदलेगा, बिहार के लोगों के सोच को बदलेगा, खासकर मुसलमान मुसलमान यादवों को?
देखिए एमवाई का क्या होगा ये तो हम नहीं कह सकते हैं, कहना अभी जल्दबाजी हो जाएगा शुभम, लेकिन एक इंसिडेंस का हमने जिक्र सुबह के वीडियो में भी किया था। उन्नीस सौ अट्ठासी में अनूप लाल यादव को नेता प्रतिपक्ष बनना था। अनूप लाल यादव कौन थे? pappu yadav के फूफा जी थे, और उनको पीछे करके उनतीस विधायकों के समर्थन से यही pappu yadav ने lalu yadav को बनाया था नेता प्रतिपक्ष, जिसके दो साल के बाद जब बिहार का चुनाव हुआ विधानसभा का, तो उसमें lalu yadav आठ मार्च को मुख्यमंत्री का शपथ लिए, क्योंकि तब जो मुख्य नेता प्रतिपक्ष था वही सीएम बनता, तो सीएम बनाने में बड़ी भूमिका रही pappu yadav की। लेकिन उन्नीस सौ नब्बे में यही pappu yadav का टिकट lalu yadav ने काट दिया था। कारण क्या बना था कि भागलपुर के जो नौगछिया में एक नरसंहार हुआ था, वहां चले गए थे pappu yadav और लालू जी ने उन्हें उस समय सचेत किया था कि यादवों का नेता बनने की कोशिश मत करो। मतलब उन्नीस सौ नब्बे से lalu yadav को यह डर रहा है कि pappu yadav कहीं यादवों का नेता ना बन जाए। आपके सवाल का ही जवाब हम दे रहे हैं। उन्नीस सौ नब्बे से डर है, उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार चौबीस आ गया, चौंतीस साल से यह डर lalu yadav को है। और सीमांचल अगर साफ हुआ इस बार, मैं एक महीने से लगातार कह रहा हूं कि अगर pappu yadav इस बार फतह किए और तो सीमांचल में आप मानकर चलिए कि सीमांचल कोसी से राजद का सुपड़ा साफ हो जाएगा। एम वाई समीकरण नहीं, सभी जातियों में ए टू जेड की बात करते हैं ना tejashwi, एम वाई के साथ साथ ए बी सी डी सब साफ हो जाएगा इस बार सीमांचल और कोसी में। और pappu yadav क्या, देखिए बॉडी लैंग्वेज बड़ा कुछ बताता है। आज दिन भर कहीं tejashwi दिखे हैं क्या? कहीं भी ना नीतीश कुमार ही दिखे हैं, ना संतोष कुशवाहा कहीं दिखे हैं। सुबह से रात तक सिर्फ पप्पू चल रहे हैं। कोई डिजिटल प्लेटफॉर्म खोलिए, नेशनल मीडिया खोलिए, सब जगह पप्पू चल रहे हैं। तो इस कुछ मैसेज है, इसके पीछे हिडन मैसेज होता है। और इतना तो अब हम लोग को भी तजुर्बा हो गया, करीब आठ नौ साल से कई चुनाव हम भी कवर किए, उन्नीस का चुनाव कवर किए, बीस का चुनाव कवर किए, अब चौबीस का कर रहे हैं, पंद्रह का चुनाव भी विधानसभा हम कवर किए थे, इंटर्नशिप उस समय कर रहे थे।
तो इतना तो समझ आ जाता है कि जो हैवॉक क्रिएट हुआ, जो हाइप क्रिएट किया गया, वो बड़ा लीड दे दिया pappu yadav को। बीमा भारती हो सकता है कि तीसरे नंबर पे आए। हमने आपको बताया ना कि अभी एक सप्ताह पहले tejashwi का जो इंटरनल सर्वे का रिपोर्ट बताया कि बीमा भारती पचास हजार से एक लाख वोट के अंदर सिमटने जा रही हैं, वो डर था tejashwi को कि कहीं इतना खराब मार्जिन से वो ना हारे, तो उस हार को बैलेंस करने के लिए ये सारा कैंपेनिंग हो रहा था। जिताने का प्लान नहीं था tejashwi का। tejashwi को भी पता था ये बात कि pappu yadav के सामने बीमा भारती कम से कम पूर्णिया नहीं लड़ पाएंगी। उन्नीस सौ नब्बे में lalu yadav टिकट काटे थे pappu yadav का, सिंहेश्वर से निर्दलीय लड़के चुनाव जीत गए थे, पहला बार विधायक बने थे। इक्यानवे में पहला बार पूर्णिया जीते, तीन तीन बार पूर्णिया से सांसद रहे हैं, निर्दलीय लड़के सांसद रहे हैं। तो pappu yadav के लिए निर्दलीय लड़ना कोई और जीतना कोई बड़ा बात नहीं है, इनका रिकॉर्ड है निर्दलीय लड़के जीतने का। भारत के इकलौता सांसद होंगे जो हर बार निर्दलीय लड़के और, और धारा के विपरीत जाकर लड़ते हैं और जीत कर दिखाते हैं। तो इस बार फिर कुछ उसी तरीके का होने जा रहा है। पूर्णिया इतिहास रच दिया और सीमांचल और कोसी में अब राजद को पुनर्विचार करने की जरूरत पड़ जाएगी चार जून के बाद।
चलिए, तो उन लोगों के प्रश्नों का जवाब है कहीं ना कहीं जो लोग ये सोच रहे थे कि संतोष कुशवाहा और माफ़ कीजिएगा बीमा भारती और pappu yadav आपस में लड़ेंगे और उधर संतोष कुशवाहा जो निकल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर खेल उल्टा हो गया है। pappu yadav जो है रेस में सबसे आगे दिख रहे हैं, दूसरे नंबर पर संतोष कुशवाहा रहेंगे और बीमा भारती तीसरे नंबर पर रहेंगी, जो कि रेस में भी नहीं है, थर्ड स्थान पर जो है बीमा भारती रह सकती हैं। tejashwi को भी यह डर था, वो भी लगातार कैंप किए हुए थे, कई विधायकों को जो है पूर्णिया में पहुंचाए हुए थे, कई विधायक जो है लगातार क्षेत्र में घूम रहे थे। tejashwi yadav की चिंता बढ़ी हुई थी, उन्होंने अपने भाषण में भी कहा था कि अगर आप मुझे वोट नहीं करते हैं तो आप एनडीए को वोट कर दीजिए, और साफ तौर पे यह चिंता tejashwi yadav के चेहरे पर दिख रही थी, लालू प्रसाद यादव के दिमाग में भी है चिंता जो है अभी भी पनप रही होगी कि पूर्णिया सीट जो है हम लोग अब हार चुके हैं। तो कहीं ना कहीं पप्पूमय जो पूर्णिया था वो अभी पप्पूमय दिख रहा है और आने वाले चुनाव, चुनाव की जो नतीजे आएंगे उसमें pappu yadav जो है पूर्णिया से सांसद के रूप में निर्वाचित हो सकते हैं, ऐसी खबरें भी हैं, ऐसी चर्चाएं हैं। चलिए, तो पूर्णिया सीट के बारे में आपकी क्या राय है? पूर्णिया की सीट पर आज मतदान हुआ, आपकी क्या राय है, कौन प्रत्याशी जीत रहा है, यह भी आप हमारे साथ साझा कर सकते हैं।